Hello everyone, this is Diksha Rathore and welcome back to my channel. तो FRIENDS, नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो child development and Psychology से है। और अगर आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं तो वो वीडियोस आप देख लेना, उसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने डिस्कस किए हैं। ओके, और इस वीडियो को भी आप पूरा देखिए और लास्ट में आपसे कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट में बताना है। ओके, और वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। So now friends, let's start. So question जो है, जिन बच्चों में उपलब्धि अभिप्रेरणा यानी अचीवमेंट मोटिवेशन अधिक होती है, उनके माता-पिता प्राय स्वातंत्र्य को हतोत्साहित करते हैं, मानकों की प्राप्ति हेतु असफलता पर दंडित करना, ऊंचे मानदंड स्थापित करते हैं या बच्चों के व्यवहार को बिना शर्त स्वीकार करते हैं। तो जिन बच्चों में अचीवमेंट मोटिवेशन यानी कुछ अचीव करने का मोटिवेशन होता है, तो उनके जो माता-पिता होते हैं ना, उनके लिए उनके लिए वो मतलब हाई क्राइटेरिया रखते हैं, मतलब मानदंड को क्राइटेरिया कहते हैं, कसौटी जिसको आप कह सकते हो। उनके माता-पिता उनको बताते हैं कि आपको क्या अचीव करना है, मतलब उनको ना बिल्कुल ये दिखा देते हैं कि आपका ये लक्ष्य है, आपको किस तरह से पूरा करना है। बच्चों में ज़्यादा वो मोटिवेशन भर देते हैं, ठीक है। तो उनके माता-पिता प्राय ऊंचे मानदंड यानी हाई क्राइटेरिया स्थापित करते हैं उनके लिए। तो यहाँ पर आंसर हमारा सही हो जाएगा सी आंसर, ठीक है। आप ना क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ा करो, आंसर्स को ध्यान से पढ़ा करो, वीडियो पॉज आप कर सकते हो, पॉज करके वीडियो को फिर आप बताइएगा इसका सही आंसर क्या है, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है, कौन सा अभिप्रेरणा का आंतरिक स्रोत नहीं है यानी इंटरनली सोर्सेज नहीं है? आवश्यकताएं, प्रोत्साहन, अंतर्नोद या प्रतिद्वंदिता। तो आंतरिक सोर्सेज नहीं है अभिप्रेरणा का, तो यहाँ पर आंसर हमारा सही हो जाएगा वो है प्रतिद्वंदिता, ठीक है। ये तो बाहरी सोर्सेज है यानी बाहरी स्रोत है, ठीक है डियर। तो डी आंसर यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव व्यक्तित्व परिणाम है पालन पोषण और शिक्षा का, आनुवांशिकता और वातावरण की अंत्यक्रिया का, केवल वातावरण का या केवल आनुवांशिकता का। तो ह्यूमन डेवलपमेंट जो है इस पर किसका इफेक्ट पड़ता है? हेरिडिटी का भी पड़ता है और इन्वायरमेंट का भी पड़ता है, यानी हेरिडिटी प्लस इन्वायरमेंट की अंत्यक्रिया का मानव व्यक्तित्व परिणाम है, ठीक है। तो आंसर क्या सही हो जाएगा यहाँ पर? B answer. नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यवहार में होने वाली स्थायी परिवर्तन जो अभ्यास के कारण होते हैं उनको कहा जाता है सीखना, सोचना, क्रिया करना या कल्पना करना। तो व्यवहार में होने वाले जो स्थायी परिवर्तन होते हैं यानी परमानेंट जो चेंजेस होते हैं जो अभ्यास के कारण यानी प्रैक्टिस के कारण होते हैं, तो उनको हम कहते हैं सीखना, यानी learning is change of behaviour, ठीक है। सीखने के द्वारा आपके व्यवहार में जो अल्टीमेटली चेंजेस होते हैं उनको हम कहते हैं सीखना। तो आंसर क्या सही हो जाएगा यहाँ पर? A answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक स्मृति यानी मेमोरी से संबंधित नहीं है? पहचान, धारण, पुनः स्मरण या अनुभूति। तो 425 में आंसर सही हो जाएगा। स्मृति से संबंधित नहीं है तो वो है अनुभूति। ठीक है, अनुभूति यानी फीलिंग जिसको हम कहते हैं सेंसेशन, ये मेमोरी से रिलेटेड नहीं है, तो डी आंसर यहाँ पर सही है। मैस्लो के अभिप्रेरणा सिद्धांत को कहा जाता है आवश्यकता का सिद्धांत, शारीरिक सिद्धांत, दृढ़ इच्छा शक्ति सिद्धांत या अंतर्नोद का सिद्धांत। तो अब्राहम मैस्लो ने जो है आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत बताया था, जिसमें इन्होंने पांच स्तर बताए थे, ठीक है, आवश्यकता के। तो यहाँ पर आंसर क्या सही हो जाएगा, यहाँ पर हमारा फर्स्ट आंसर, ठीक है, ये आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनोवैज्ञानिकों के अनुसार बुद्धि जो है सीखने की क्षमता है, अमूर्त चिंतन की योग्यता है, एक और दो दोनों या कोई नहीं। तो मनोविज्ञान के, मनोवैज्ञानिकों के अनुसार बुद्धि जो है इंटेलिजेंस के द्वारा हम क्या करते हैं, सीखते हैं, है ना, किसी भी काम को, कुकिंग हो, डांस हो, है ना, पढ़ाई का कुछ भी कॉन्सेप्ट हो, अगर हमारे में बुद्धि होगी तभी हम सीखेंगे और हम एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग हम कर सकते हैं, यानी अमूर्त चिंतन भी हम इंटेलिजेंस के द्वारा कर सकते हैं। ठीक है, तो सीखने की क्षमता और अमूर्त चिंतन की योग्यता है बुद्धि, तो इट मीन्स आंसर राइट हो जाएगा थर्ड आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नैमित्तिक अनुबंधन में पहले सरल अनुक्रियाओं को अधिगम द्वारा जटिल अनुक्रियाओं के अधिगम का प्रक्रम कहलाता है। प्रतिरूपण, कार्यक्रमित अधिगम, उत्तरोत्तर सन्निकटन या कड़ी निर्माण। 428 में आंसर राइट हो जाएगा, तो यहाँ आंसर सही हो जाएगा बी आंसर, कार्यक्रमित अधिगम। ठीक है, बी आंसर जो है यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम समृद्ध होगा यदि शिक्षकों द्वारा विविध प्रकार के व्याख्यान व स्पष्टीकरण का प्रयोग शिक्षण में किया जाए, कक्षा में नियमित अंतराल पर परीक्षण किया जाए, कक्षा में वास्तविक घटनाओं के उदाहरणों के माध्यम से शिक्षण कार्य किया जाए, या कक्षा में अधिक से अधिक शिक्षण सामग्री का प्रयोग करना। तो अधिगम जो है समृद्ध होगा यदि, तो क्या किया जाए, तो यहाँ आंसर सही हो जाएगा सी आंसर बिल्कुल सही होगा कि अगर हम कक्षा में रियल जो घटनाएं होती हैं उनके उदाहरणों के माध्यम से शिक्षण कार्य कर, आ, कराया जाए, तो यहाँ सी आंसर है हमारा बिल्कुल सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, और आपको लास्ट में ज़रूर बताना है डियर कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूल्यांकन को उपयोगी तथा रोचक प्रक्रिया बनाने के लिए किसके प्रति सचेत होना चाहिए? शैक्षिक तथा सह शैक्षिक क्षेत्रों में विद्यार्थियों के सीखने के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए विभिन्न विधियों का प्रयोग करने के प्रति, प्रतिपुष्टि देने के लिए तकनीकी भाषा प्रयोग करने की प्रति, अलग-अलग विद्यार्थियों में तुलना करने के प्रति या विद्यार्थियों को बुद्धिमान या औसत विद्यार्थी के उपाधि देने के प्रति। तो 430 में क्या सही आंसर हो जाएगा? उपयोगी और रोचक प्रक्रिया बनाने के लिए किसके प्रति सचेत होना चाहिए? तो ये है एजुकेशनल और नॉन एजुकेशन क्षेत्रों में विद्यार्थियों के सीखने के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए विभिन्न विधियों का प्रयोग करने के प्रति। तो आंसर यहाँ पर राइट हो जाएगा ए आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शिक्षिका अपने शिक्षण में दृश्य श्रव्य सहायक सामग्रियों और शारीरिक गतिविधियों का उपयोग करती है क्योंकि वे शिक्षार्थियों को मनोरंजन प्रदान करती हैं, अधिगम बढ़ाने के लिए अधिकतम संख्या में इंद्रियों का उपयोग करती हैं, शिक्षक को राहत प्रदान करते हैं या प्रभावी आंकलन की सुविधा प्रदान करते हैं। तो क्या आंसर सही हो जाएगा? तो ये है अधिगम बढ़ाने के लिए अधिकतम संख्या में इंद्रियों का उपयोग करते हैं। ठीक है, बी आंसर यहाँ पर राइट है। व्यक्तित्व मापन की वस्तुनिष्ठ विधियों में निम्न में से कौन सी विधि नहीं मानी जाती? नियंत्रित निरीक्षण, रेखांकित द्वारा प्रदर्शित मापनी, व्यक्तित्व के संकेत के रूप में शारीरिक परिवर्तन या अभिज्ञापक प्रश्नावली। तो आंसर सही हो जाएगा यहाँ पर 432 में वो है व्यक्तित्व के संकेत के रूप में शारीरिक परिवर्तन। सी आंसर जो है यहाँ पर सही है। प्रतिभाशाली शिक्षार्थियों को फिल करना है से जुड़े प्रश्नों पर अधिक समय देने के लिए कहा जा सकता है। ऑप्शन है समझ, सृजन, विश्लेषण या स्मरण। तो किससे जुड़े प्रश्नों पर अधिक समय देने के लिए कहा जा सकता है? तो वो होते हैं जो क्रिएटिविटी से जुड़े जो प्रश्न होते हैं, ठीक है, यानी सृजन से जुड़े प्रश्नों पर। तो बी आंसर सही है। अधिगम की प्रक्रिया में निम्नलिखित में से कौन सा कथन शामिल नहीं किया जाता है? अधिगम एक लक्ष्य केंद्रित प्रक्रिया है। गैर अधिगम भी अधिगम की एक प्रक्रिया है। शैक्षिक संस्थान ऐसा संस्थान है जहां अधिगम प्रक्रियाएं घटित होती हैं।
अधिगम व्यापक प्रक्रिया है। तो देखिए अनलर्निंग जो प्रक्रिया होती है ये तो लर्निंग की प्रक्रिया होती है, बिल्कुल सही है। और जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट होता है ये ऐसा स्थान होता है जहाँ पर अधिगम की जो प्रक्रियाएं होती है ना सीखने सिखाने की, वो चलती हैं, ये भी बिल्कुल सही है और व्यापक प्रक्रिया है। लेकिन ये एक लक्ष्य केंद्रित प्रक्रिया है, ये गलत है, क्योंकि ऐसा भी नहीं है कि अगर हम कुछ सीख रहे हैं तो उसका एक पूरा पूरा लक्ष्य होता है, बिल्कुल नहीं होता है, है ना। तो एक लक्ष्य केंद्रित प्रक्रिया नहीं है डियर ये, तो इसको हम शामिल नहीं करेंगे अधिगम की प्रक्रिया में। तो ए आंसर यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिप्रेरणा का वर्गीकरण होता है स्वाभाविक और कृत्रिम, कम महत्वपूर्ण और अधिक महत्वपूर्ण, जन्मजात तथा अर्जित, अभिप्रेरणा तथा प्रलोभन। तो अभिप्रेरणा का वर्गीकरण होता है, तो देखिए टू टाइप में डिवाइड किया गया है अभिप्रेरणा को, सकारात्मक और नकारात्मक, यानी जन्मजात और अर्जित। ठीक है, तो यहाँ पर सी आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा। जो जन्मजात होते हैं अभिप्रेरणाएं कुछ कुछ अर्जित होती हैं, यानी एक्वायर्ड होती है, जिनको हम अर्जित करते हैं। तो सी आंसर यहाँ पर सही है। निम्न में से कौन सा स्टर्नबर्ग की बुद्धि के त्रिस्तरीय सिद्धांत का एक प्रारूप है या एक रूप है? प्रायोगिक बुद्धि, संसाधन पूर्ण बुद्धि, गणितीय बुद्धि या व्यवहारिक बुद्धि। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर व्यवहारिक बुद्धि। कक्षा चार का एक बच्चा सदैव चिंतित और कुंठित रहता है। आप उसके अभिभावक से शिकायत करेंगे, मनोचिकित्सक के पास ले जाएंगे, स्वयं परामर्शदाता की भूमिका का निर्वाह करेंगे या उसे उसके भाग्य पर छोड़ देंगे। तो क्या करेंगे? बच्चा सदैव टेंशन में रहता है, स्ट्रेस में रहता है, तो हम क्या करेंगे एज अ टीचर, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है खुद आप काउंसलर की भूमिका का निर्वाह करेंगे, यानी खुद रोल प्ले करेंगे एक एज अ काउंसलर, है ना। तो सी आंसर सही है। व्यक्तिगत भेद पाए जाते हैं बुद्धि स्तर में, अभिवृत्ति में, गतिवाही योग्यता में या उपरोक्त सभी। तो इंडिविजुअली डिफरेंसेस जो है डियर आपके इंटेलिजेंस लेवल पर भी पाए जाते हैं, अभिवृत्ति में भी, और आपके जो कार्य करने की जो क्षमता है उसमें भी इंडिविजुअल डिफरेंसेस सभी में पाए जाते हैं। इट मीन्स आंसर राइट हो जाएगा डी आंसर। किशोरों को अनुभव हो सकता है जीवन के बारे में संतुष्ट भाव का, चिंता और स्वयं से सरोकार का, बचपन में किए गए अपराधों के प्रति डर की भावना का या सिद्धि के भाव का। तो यहाँ पर किशोरों से रिलेटेड हमें पॉइंट्स बताना है। तो किशोरों को अनुभव हो सकता है चिंता और स्वयं से सरोकार का, ठीक है, बी आंसर यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम स्थानांतरण के द्वितत्व सिद्धांत के प्रवर्तक थे थॉर्नडाइक, स्पीयरमैन, जड या गिलफर्ड। तो द्वितत्व यानी जी फैक्टर और एस फैक्टर, जनरल फैक्टर और स्पेसिफिक फैक्टर के जो प्रवर्तक थे तो यहाँ आंसर सही है स्पीयरमैन। ठीक है, बी आंसर यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सशक्त अभिप्रेरणा सीखने का प्रभावशाली घटक है। इससे बालक स्वस्थ रहता है, ध्यान रहता है, शीघ्र सीखता है या प्रसन्न रहता है। तो 441 में आंसर जो है, सीखने का प्रभावशाली घटक जो है वो है शीघ्र सीखता है। ठीक है, सी आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगर उसको इफेक्टिव मोटिवेशन मिले तो बच्चा जल्दी सीखता है। आपको अपनी कक्षा में दो मंदबुद्धि बच्चों को बिठाने के लिए बोला गया है। आप उन्हें अपने विद्यार्थी के रूप में ग्रहण करने से इनकार करेंगे। प्रधानाध्यापक को उन्हें किसी और कक्षा में जो कि मंदबुद्धि बालकों के लिए विशेष रूप से चिन्हित है में बिठाने के लिए बोलेंगे। ऐसे विद्यार्थियों को सिखाने की तकनीक सीखेंगे या उपरोक्त में से कोई नहीं। 442 में तो यहाँ आंसर सही हो जाएगा कि ऐसे विद्यार्थियों को सिखाने की तकनीक सीखेंगे, है ना, कि किस तरह से बच्चों को सिखाया जाए। तो सी आंसर सही है। क्रियात्मक अनुसंधान के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? यह अध्यापकों एवं शिक्षा व्यवसाय से जुड़े लोगों के द्वारा किया जाता है। व्यापक स्तर पर निर्णय लेने के लिए सूचना संकलन का कार्य इसमें किया जाता है। यह किसी विशिष्ट समस्या के समाधान के लिए किया जाता है या स्थानीय स्तर, स्थानीय स्तर पर रोजमर्रा की समस्याओं के समाधान के लिए क्रियात्मक अनुसंधान किया जाता है। तो क्रियात्मक अनुसंधान के संबंध में जो कथन सत्य नहीं है तो वो है कि भाई सूचना संकलन का कार्य इसमें किया जाता है, ये इंक्लूड नहीं होगा। तो बी आंसर बिल्कुल सही है। निम्न में से कौन सा उदाहरण अर्जित प्रेरक का है, यानी एक्वायर्ड अभिप्रेरक का है? भूख, पुरस्कार, रुचि या विश्राम। भूख हमें जन्मजात ही लगती है, है ना। विश्राम हम जन्मजात ही मतलब हम करते हैं, और लेकिन ये जो है ना आपकी रुचि जो है, जब आपको आ, मतलब अगर सामने से अगर आपको ऐसा कोई स्टिमुलस दिख स्टिमुलस दिखता है, ठीक है, तो आप क्या करते हो, उसके अकॉर्डिंग आप अपने इंटरेस्ट को क्या कर लेते हो, एक्वायर्ड कर लेते हो। क्योंकि रुचि तो ऐसा तो नहीं है कि आप शराब पीने में आपकी रुचि है तो आप जन्मजात लेकर आते हो, नहीं ना। तो आप अर्जित मतलब आप उसको अर्जित करते हो ना वातावरण में। तो यहाँ पर आंसर हमारा सही हो जाएगा सी आंसर, ठीक है। अधिकतर दाएं हाथ से काम करने वाले लोगों के मस्तिष्क का बायां गोलार्ध डैश को नियंत्रित करता है। दैशिक चाक्षुष सूचना, भाषा प्रक्रमण, भावनाओं या बाएं हाथ की गति।
445 में आंसर सही हो जाएगा भाषा प्रक्रमण। ठीक है, बी आंसर सही है। बुद्धि है सामर्थ्य का एक समुच्चय, एक अकेला और जातीय विचार, दूसरों के अनुकरण करने की योग्यता या एक विशिष्ट योग्यता। तो बुद्धि जो है सामर्थ्यों का एक समुच्चय, ए आंसर यहाँ पर सही है। पढ़ाते समय सामान्य कक्षा में अध्यापक का सर्वाधिक ध्यान किस मनोवैज्ञानिक तथ्य पर होना चाहिए? शिक्षण तकनीक, शारीरिक क्षमता, व्यक्तिगत विभिन्नता या पारिवारिक स्थिति। तो सामान्य कक्षा में अध्यापक का जो सर्वाधिक ध्यान होता है ना, वो किस मनोवैज्ञानिक तथ्य पर होना चाहिए? तो इंडिविजुअल डिफरेंसेस पर। ठीक है, हर बच्चा इंडिविजुअली डिफरेंट होता है, तो सभी का ध्यान रखना चाहिए एक टीचर को। तो सी आंसर सही हो जाएगा। फिल करना है, प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है, सृजनात्मक विचार, जिज्ञासा, अभिव्यक्ति में नवीनता या दूसरों के साथ झगड़ना। तो दूसरों के साथ झगड़ना ये प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है। प्रेरणा का वही संबंध उपलब्धि से है जो अधिगम का या फिल करना है किससे है? तर्क, चिंतन, बोध या विवेक। तो यहाँ आंसर राइट हो जाएगा बोध। ठीक है, व्यक्तियों में एक दूसरे से भिन्नता क्यों होती है? वातावरण के प्रभाव के कारण, जन्मजात विशेषताओं के कारण, वंशानुक्रम और वातावरण की बीच अनुक्रिया के कारण, या प्रत्येक व्यक्ति को उसके माता-पिता से जीनों का भिन्न समुच्चय प्राप्त होने के कारण। तो क्या आंसर सही हो जाएगा? तो एक दूसरे से भिन्नता क्यों होती है व्यक्तियों में? वंशानुक्रम और वातावरण के बीच अनुक्रिया के कारण। ठीक है, सी आंसर यहाँ पर सही है। तो ये थे हमारे थर्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अभी आपको वीडियो जो है स्किप नहीं करनी है। प्रीवियस वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि ले वाइगोत्स्की ने कौन सा सिद्धांत बताया था, तो जिन स्टूडेंट ने बताया था ले वाइगोत्स्की ने जो है सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत दिया था, रूसी मनोवैज्ञानिक थे ये। ठीक है, जिन्होंने सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत लिखा है कमेंट में उनका बिल्कुल सही है। ओके, तो आज के आपको थर्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कैसे लगे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, एक एक फीडबैक आपको ज़रूर देना है। ठीक है डियर, और अब आपको ये बताना है भाषा अर्जित का सिद्धांत किसने दिया है? भाषा अर्जित का सिद्धांत किसने दिया है, किस मनोवैज्ञानिक ने दिया है, इसका आंसर आपको कमेंट में बताना है। Okay, so till then bye bye, रब राखा, जय भोलेनाथ।